कि नमस्कार आप देख और सुन रहे हैं राजस्थान आज तक कि चुनाओं में रोचक होने की इस्तिति और साफ हुई आज बाजबा की एक और सूची बाहर आई 200 सीटों कर सबसे रोचक चुनाओं जो है वो है मुख्य मंत्री अशोग गहलोत के सामने कौन चुनाओं लड़ेगा या किसको टिकेट मिलेगा यह सुस्पेंस आज खत्म हो गया जेडिय के पूरु चेर्मेन प्रोफेसर डॉक्टर महंदर सिंग राठोड को भाजबा ने पूरे विश्वास के साथ अशोग गहलोत के सामने खड़ा कर दिया आज उनकी सूची में नाम आ गया और नाम आते ही राठोड ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया वो प्रोफ पास के लोग छेत्र के लोग राठोड की लोकप्रियता उनकी साथ छवी की वज़े से भी है जेडिय के पूरु चेर्मेन रहे और उस पूरे कारेकाल में उन्होंने अपने पर एक दाग नहीं लगने दिया जबकि ऐसे पद पर अक्सर दाग लगते हैं और वो भी बड़े बड़े दाग लगते हैं कई बार तो जेल भी जाना पड़ता है लेकिन राठोड ने प्रॉफेसर होने की वज़े से अपने उस छवी को हमेशा वैसा ही रखा जैसे विद्यारतियों को पढ़ा कर आगे बढ़ाते हैं उनके पढ़ेवे विद्यारती खूब आगे बढ़े में जब भी मीडिया का माइक सामना आया उन्होंने यही का गहलोत के सामने चुनाव लड़ना है तो मैं पूरे खम के साथ उतरा हूं और जीत कर दिखाऊंगा बाजबाने मुझे पर विश्वास की है तो मुझे विश्वास पर खरा उतरूंगा उसकी एक वज़े उन्हों तो दो लाग की वसूली के लिए कोई भी गुंडा घर के बार बोली चला कर पैसे मांग लेता है घर में घुसकर डखेती होती है सड़क पर बच्चियों का अप्राण और बलात कार हो रहे हैं शहर विदान सभा पर भी बाजबा की अब तक जो अटकीवी बात थी वो पूर प्रण में अतुल बंसाली के अंकल यानि चाचा दो बार केलाश बंसाली यहां से विदाइक रह चुके हैं और अतुल बंसाली हालागी पिछली बार हार गए थे लेकिन बाजबा ने उन पर फिर से विश्वास किया और मनीशा पमार के सामने चुनाव मैदान में हैं मुनि इस बार टक्कर रोचक होगी लेकिन पूरे देश की नजर पूरे मीडिया की नजर जो है वो मुख्यमंत्री अशोग घहलोत के सामने प्रोफेसर डॉक्टर मेहंदर सिंग की जो टक्कर है जो वोटिंग का मामला रहेगा जो जनता कैसे जुड़ेगी अब वहां एंटी इंकम पाशोड जोश में हैं और मुख्यमंत्री अशोग घहलोत को यह लगता है कि मैं तीन बार मुख्यमंत्री रह चुका हूं और मेरा घड़ है मैं फिर से जीतूंगा लेकिन यह गलत फेहमी भी हो सकती है ऐसा मैं इस लिए कह रहा हूं कि प्रधान मंत्री इंदरा गांधी हा सकती है तो अशोक गहलोत क्यों नहीं गहलोत का जादु हर बार चले ऐसा भी नहीं होगा वैसे कहा जाता है कि गहलोत इसलिए जीटते हैं कि लोग उनका साथ केवल इसलिए देते हैं वह मुख्य मुख्य मंतरी बनेंगे लेकिन इस बार तीन बार के कारेकार पूरे हो चुके हैं और इस बार मुख्य मंतरी बनने की संभावना कते नहीं है क्योंकि हमारे राजस्तान की ये प्रतासी रही है कि पांच साल कॉंग्रेस और पांच साल बारतिय जनता पार्टी अब बारतिय जन पर्चम लहरादे और मीडिया के सामने एक उधारन पेश करें कि मीडिया ऐसा कई वह क्या बात है जैसे कहते हैं वह ताज राठोड अपने साफ छवी और रिष्टों को लेकर उतर रहें और गहलोद अपने मुख्य मंतरी पद को लेकर अतुल बंसली को लगता है कि वह पिछ रोचक लेकिन सूर सागर की सीट अभी भी अधर जूल में है कॉंग्रेस ने अभी भी अपना व्यक्ति उतारा नहीं है ऐसा क्यूं क्या उनके पास अनुभवी या अच्छे नेताओं की कमी पड़ गई है या उनको किसी पर विश्वास नहीं है अब मुस्लिम या हिंदू और हिंदू में भी पुष्कना ब्रह्मन या कोई और चर्चाय लगातार हो रही है चाहे चाहे की थड़ी हो या घर में ऑफिस हो या सड़क पर बस में हो या कार में जो जहां लोग मिलते हैं बात करते हैं कि सूर्श अगर का क्या होगा कॉंग्रेस इतना डरीव ही क्यों खेर जो भी है हम कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद जय वारत करते हैं